अपने रिसेप्शन को लेकर मौनी रॉइ ने उठाया बड़ा कदम क्या कैंसल हो जाएगी मौनी की रिसेप्शन पार्टी? वेल क्या है पूरी खबर? चलिए आपको बताते हैं टीवी की पॉपिलर एक्ट्रेस मौनी रॉइ कुछ ही दिनों में शादी के बंधन में बनने जा रही है मौनी बिजनिसमेन सूरज नाम बियार से 27 जनवरी को शादी के बंधन में बन जाएंगी मौनी की शादी गोवा में बहुती धूम धाम से होने वाली है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अपनी शादी में मौनी ने कुछ खास लोगों को ही इन्वाइट किया है मौनी शादी के बाद मौनी में अपने इंडस्ट्री से जुड़े दोस्तों के लिए ग्रेंड रिसेप्शन रखने वाली थी लेकिन अब ये खबर आ रही है कि उन्होंने अपनी शादी का रिसेप्शन कैंसल कर दिया है Bombay Times की एक रिपोर्ट के मुताबिक मौनी ने अब अपना रिसेप्शन कैंसल कर दिया है सोर्स के मुताबिक मौनी और सूरज ने मुंबई में अपने दोस्तों के लिए शादी के बाद पार्टी का अरेंजमेंट किया था लेकिन मुंबई में कोविट के बढ़ते मामले को देख कर उन्होंने ये रिसेप्शन पार्टी कैंसल कर दी है क्योंकि मौनी नहीं चाहती थी कि वो कोविट सिचुएशन में किसी भी तरह का कोई रिस्क लें कोविट केस बढ़ने की वज़े से मौनी ने शादी के गेस्ट लिस्ट में से कई नामों की भी कटौती की अब उनकी शादी में वही लोग एंटर कर पाएंगे जिनके पास RTPCR रिपोर्ट होगी वेन्यू पर हर गेस्ट से RTPCR रिपोर्ट की भी डिमांड की जाएगी तभी गेस्ट को शादी के वेन्यू में आने की परमिशन मिलेगी वेल मौनी हम तो आप से यही कहेंगे ही आपने अपनी तरफ से एकदम सही फैसला लिया है इस खबर पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें